Hey guys, welcome to Physics in Playground. सबसे पहले स्टार्ट करने से पहले आपको ये बोलता हूँ, दो चीज़ करना है, एक मेरे ऊपर विश्वास करना, बिलीव करो, और दूसरा मेहनत करना, समझे। बहुत अच्छा खासा मेहनत करना होगा। एक कमेंट बॉक्स में देखा मैंने, कमेंट आया था, पढ़ पढ़ के घिस चुका हूँ तब भी रैंक नहीं आ रहा, तो बॉस घिसना ही पड़ेगा, इसके अलावा कोई चारा नहीं। आप दुनिया में किसी भी कंट्री का बता दो, China, US, UK, Australia, Canada, कहीं पे भी, ठीक है, या जर्मनी, आपको अगर कुछ करना है तो भैया एग्ज़ाम निकालना ही पड़ेगा। विदाउट एग्ज़ाम क्रैक किए हुए मेडिकल एक ऐसा प्रोफेशन है, आप कुछ नहीं हो, समझ गए। तो उसके लिए आपको घिसना पड़े या जो करना पड़े आपको करना पड़ेगा, बाई हुक या बाई क्रुक, उसके बिना कुछ नहीं होने वाला है। ये सिंपल सी फैक्ट है या बात है, जो भी है। तो अब भी आप लोगों को मैं जितने भी क्वेश्चंस पूछे जाएंगे, पहले डिस्क्रिप्शन में चल जाना, वहाँ पे एक वीडियो मिलेगा, उस वीडियो को देख लेना। Neet 2020 के लिए अपलोड किया था। पेपर उठाना बायो का और मैच करा लेना, ये नए स्टूडेंट के लिए है और पुराने स्टूडेंट को मालूम होगा। तो जितने टॉपिक बताऊंगा और जो जो बोलूँगा इंपॉर्टेंट है उसे मार्क कर लेना, कहाँ से पढ़ना है, क्या पढ़ना है, ये सारा कुछ लिखा हुआ है इसमें। पीडीएफ बनाया, अच्छा खासा टाइम लगा, दो दिन लगता है एक वीडियो को बनाने में अच्छे से, एडिटिंग वगैरह सारा कुछ करके, समझे। तो ये सारा कुछ कर लेना, 20 मिनट में आपका पूरा का पूरा Biology कवर हो जाएगा। उसके बाद 4 मंथ आपके पास है, आपको कैसे कवर करना है वो आपके ऊपर डिपेंड करता है। तो चलो स्टार्ट करते हैं। पहले क्लास 12 रिप्रो से। रिप्रो में पार्थेनोजेनेसिस इंपॉर्टेंट है, post fertilization, post fertilization and pre fertilization 2021, Strobilanthes kunthiana, terror of Bengal 2021, monoecious and dioecious के एग्जांपल्स देख लेना, पूछे जाते हैं। Structure of microsporangium pollen grains 2021, pollination 2021, pollen pistil interaction, outbreeding devices, bagging and emasculation. उसके बाद के तक हम लोग देखें बैगिंग एंड इमास्कुलेशन। फिर आता है के एल एल में डबल फर्टिलाइजेशन 2021, seed parthenocarpy, apomixis and polyembryony 2021, male reproductive system 2021, female reproductive 2021। अच्छे से पढ़ना है, इसके सेल्स पढ़ लेना। और एक फ्लो चार्ट होता है या आप लोग पाथवे बोलते हो स्पर्म इजैकुलेशन का, तो वो पाथवे देख लेना कैसे जाता है, एपिडाइडेमिस, रेट, रेटिटे, टेस्टिस और सारा कुछ, समझे। तो उसे देख लेना, मेरे नोट्स देख लेना, नोट्स में सारा कुछ मिल जाएगा, एक्स्ट्रा पार्ट भी मिल जाएगा जो जो एनसीईआरटी में नहीं दिए हुए हैं और एग्जाम में आता है वो भी मिल जाएगा, वो आपको टेलीग्राम में मिल जाएगा, वहाँ से जा कर के पढ़ सकते हो। मैक्सिमम 1 मिनट लगेगा, एक चैप्टर कंप्लीट हो जाएगा। स्कैन करना है आपको सिर्फ वो नोट्स को, कुछ अगर नया दिखे तो उसे पढ़ लेना, बाकी तो सारा एनसीईआरटी ही होगा।
Q number spermiogenesis and spermiation 2021, L H F S H act as, ये देख लेना। स्पर्म क्या होता है ये भी इंपॉर्टेंट है, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ये भी पूछा जा सकता है। इसका जो लास्ट पैराग्राफ दिया हुआ है एनसीईआरटी में बहुत इंपॉर्टेंट है, 40% काम का है, 60% काम का नहीं है, वो देख लेना। स्पर्मेटोजेनेसिस एंड ओओजेनेसिस इंपॉर्टेंट है, मेंस्ट्रुअल साइकिल इंपॉर्टेंट है, placental hormone and relaxin, development of foetus, amniocentesis important है, सी डी आर आई सहेली ये भी इंपॉर्टेंट है, 2018 में पूछा गया था। बर्थ कंट्रोल एक क्वेश्चन आना ही आना है यहाँ से, S T D S, M T P और इनफर्टिलिटी से एक क्वेश्चन पूछेगा पक्का है, इनफर्टिलिटी से तो हर साल पूछता है और इस साल भी पूछेगा। अब आते हैं सेकेंड चैप्टर में जेनेटिक्स। जेनेटिक्स में पिछले साल मैंने बोला था कि न्यूमेरिकल्स कर लेना, बार बार इसे बोलता था कि न्यूमेरिकल्स कर लेना, और एक न्यूमेरिकल्स आपका आया था। डीएनए पे बोला था न्यूमेरिकल्स कर लेना, F one F two generation पे न्यूमेरिकल कर लेना, क्रॉस लिंकेज पे और क्रॉसिंग ओवर या रिकॉम्बिनेशन पे न्यूमेरिकल बनते हैं, जीन मैपिंग पे भी न्यूमेरिकल बनते हैं, उससे कर लेना। 2003 और 2004 के टाइम में पूछा गया था, वो सारा न्यूमेरिकल्स उठाओ और एक बार सॉल्व कर लेना। करना क्या है, साइंटिस्ट के नाम याद रखना जो जो एनसीईआरटी में दिया हुआ है और ये टेलीग्राम में मैंने दे रखा है, उनके ईयर और क्या क्या डिस्कवरीज किए हैं वो रखना है। Contrasting trait studied by Mendel ये पूछा गया था 2020 में भी और ये मैंने बोला था ये आने वाला है। F one generation test cross F one and F two generation का रेशियो देख लो। Law of codominance, segregation, independent assortment और इनकम्प्लीट डोमिनेंस। इंडिपेंडेंट एजॉर्टमेंट पूरा नहीं दिख रहा होगा, आपको दिखा दूंगा नेक्स्ट पेज में। Drosophila melanogaster, linkage, recombination, gene mapping, crossing over, sex determination. Sex determination 2021, यहाँ पे देखो इंडिपेंडेंट एजॉर्टमेंट था वो और क्रॉसिंग ओवर था। अब फिर आता है पेडिग्री एनालिसिस, मेंडेलियन डिसऑर्डर, ये मैंने 2020 में बोला था मेंडेलियन डिसऑर्डर पूछा जाएगा और आया था आपका 2020 में। तो मेंडेलियन डिसऑर्डर इंपॉर्टेंट है, देख लेना। मे बी वो लोग एक ग्राफ आता है पेडिग्री, पेडिग्री का ग्राफ, वो ग्राफ पढ़ के जाना, पूछ सकते हैं। अब इसके डिसऑर्डर क्या क्या है, epistasis, colour blind, polygenic, pleiotropic, cystic fibrosis, sickle cell anaemia, phenylketo और हेमोफीलिया, समझे। और फिर आता पॉलीप्लोइडी देख लो, एन्यूप्लोइडी देख लो, डाउन सिंड्रोम, टर्नर सिंड्रोम और लास्ट का Klinefelter syndrome. DNA, the DNA करके एक पैराग्राफ दिया होगा, वो देख लेना, एनसीईआरटी का पैराग्राफ इंपॉर्टेंट है। न्यूमेरिकल देख लेना, बेस पेयर और लेंथ पे न्यूमेरिकल बनाए जाते हैं, वो पूछा गया उन्नीस सौ अंठानवे और 2001, 2, 3 के टाइम में वो सारा कुछ पूछा गया है। कैसे न्यूमेरिकल पूछे जाते हैं वहाँ के क्वेश्चन उठा के कर लो, समझ में आ जाएगा। Chargaff rule, double helix, central dogma, packaging of DNA helix, transforming principle, biochemical characteristic, experiment of Hershey and Chase. तो ट्रांसफॉर्मिंग प्रिंसिपल किसने किया था, फिर उसके बाद बायोकेमिकल प्रूफ तीन साइंटिस्ट ने दिया था, वो साइंटिस्ट का नाम याद रखना। यहाँ मैंने पहले लिख दिया जेनेटिक्स में कि जितने भी साइंटिस्ट के नेम है सारा कुछ याद होना चाहिए, जो कि एनसीईआरटी में एनसीईआरटी के बाहर कुछ भी हो मतलब नहीं रखता है, जितने एनसीईआरटी में उतना आपको आना चाहिए, कुछ भी पूछ सकता है वो। अब central dogma, packaging of DNA helix, transforming principle, biochemical characteristics, experiment of Hershey and Chase, DNA versus RNA देख लेना, 2016 फेज टू नीट में पूछा गया था डीएनए वर्सेस आरएनए। उसके बाद कहाँ तक हो गया, पी तक हो गया। क्यू में है Meselson and Stahl experiment, semi conservative of DNA, numerical देख लेना, सेमी कंजर्वेटिव ऑफ डीएनए का न्यूमेरिकल आपको एनसीईआरटी एग्जाम्पलर में मिल जाएगा, एनसीईआरटी एग्जाम्पलर सॉल्व कर लेना। फीसिया फेबा किसने दिया था, टेलर ने दिया था, ये 2016 नीट फेज टू में पूछा गया है। Replication fork, Okazaki fragment, leading strand और लैगिंग स्ट्रैंड होते हैं, दो तरह के स्ट्रैंड होते हैं, उसी में आपका एक कॉन्सेप्ट आता है ओकाजाकी फ्रेगमेंट का। एस फेज डीएनए लाइगेज, ये इंपॉर्टेंट है सारा कुछ। Transcription, capping, tailing, spliceosomes, reminiscent of antiquity, reminiscence of antiquity RNA को बोलते हैं, एनसीईआरटी में दिया हुआ है, उसे पढ़ लेना। Genetic code, Hargobind Khorana, features, numericals, tRNA. Genetic codes का फीचर्स देख लेना, जेनेटिक कोड से रिलेटेड न्यूमेरिकल्स देख लेना और टीआरएनए के बारे में पढ़ लेना। टीआरएनए क्या क्या होता है, क्लोवर लीफ स्ट्रक्चर टाइप होता है सारा कुछ। और हरगोविंद खुराना का क्या डिस्कवरी था वो देख लेना। ट्रांसलेशन, यूटीआर और चार्जिंग ऑफ टीआरएनए, ये पिछले ईयर भी दिया था और 2020 में पूछा गया था। Lac operon, EST, BAC, YAC, human genome project feature important है, देख लेना इसे। DNA finger printing, DNA finger printing AIIMS 2016 में पूछा गया था। Y number, homologous, analogous, divergent, convergent, adaptive radiation, industrial melanist moth important है 2021। Key concept of Darwinian theory of evolution, saltation, de Vries, Darwinian mutation 2021, Hardy Weinberg principle 2021, founder effect graph देख लेना हार्डी वेनबर्ग प्रिंसिपल का। Origin and evolution of man 2021। इसमें करना क्या है, पीआईपी का नोट्स एक बार पढ़ लो और एनसीईआरटी को पढ़ लो, बस हो गया। इसके अलावा कुछ नहीं करना। एक न्यूमेरिकल है जो कि आपका 2018 में पूछा गया था, वो पीआईपी के नोट्स में मिलेगा, वो मैंने पहले से बता दिया था। और न्यूमेरिकल्स भी पूछे गए तो कैसे गए, कैसे पूछे थे वो लोग, कॉपी पेस्ट पूछे थे, मतलब आपको कुछ करना था नहीं, ऑप्शन मैंने बता दिया था, ये है करेक्ट आंसर, वहां पे जा करके सिर्फ टिक लगा के आना था, समझे, कुछ चेंज नहीं था, एकदम कॉपी पेस्ट था। अब आता है biology in human welfare, common disease in human, pneumonia, covid, Rhinovirus, malaria, typhoid, elephantiasis, ringworm, ascaris और एम्बायोसिस। एक बात बता देता हूँ आप लोगों को कि कोविड से कुछ नहीं आएगा। अगर कोविड से कुछ पूछता है तो कुछ नहीं पूछेगा यार, क्योंकि अभी खुद इन्हें भी नहीं मालूम है कि ये है क्या सही तरीका से, समझे। तो उस लेवल पे मतलब आपका जो एग्ज़ाम होगा नीट यूजी का, नीट पीजी का एग्ज़ाम नहीं है, तो उस लेवल पे उतना हाई लेवल का चीज़ नहीं पूछना चाहिए, समझे। कोविड एक्चुअल में क्या है, कैसा रेप्लिकेशन है, वो सारा कुछ अभी साइंटिस्ट अभी उसको पढ़ रहे हैं, अभी उस पर पढ़ाई होगा, कम से कम पाँच से छः साल पढ़ाई होगा। बाकी वैक्सीन वगैरह बन गया वो अलग चीज़ है, वो टोटली डिफरेंट चीज़ है वैक्सीन और कोविड एक डिजीज़ के रूप में देखे तो, समझे, दोनों अलग चीज़ है। तो उस पर टेंशन ना लेना, क्या पूछेगा क्या नहीं पूछेगा, कुछ नहीं पूछेगा। अगर कुछ पूछता भी तो बहुत लड्डू आएगा। याद रखना सिंगल स्टैंडर्ड आरएनए है, बस इस चीज़ को याद रखना, और कुछ याद रखने का जरूरत नहीं है उसमें। B number innate immunity match of the following करके पूछ सकता है। Humoral immune response, T lymphocyte, B lymphocyte, antibody structure देख लेना, cell mediated immunity, active and passive immunity, colostrum, IgA, allergies, auto immunity, lymphoid organ और माल्ट का फुल फॉर्म। जो बी नंबर है Neet 2021 में, यहाँ से एक ना एक क्वेश्चन पूछा जाएगा। AIDS, drugs and alcohol abuse, cirrhosis, homozygosity, inbreeding depression, outbreeding, outcrossing, interspecific hybridization और एमओईटी क्या होता है। Bee keeping, green revolution, wheat, rice, sugar cane, millets. ये इलेट्स नहीं है, ये मिलेट्स है। टेबल 9.1 देख लेना, वहाँ पे आपको मिल जाएगा। और उसके बाद क्या आता है, बायोफोर्टिफिकेशन, एससीपी क्या होता है, टिश्यू कल्चर, सोमाक्लोन, मेरिस्टेम, टोटियोपोटेंसी, समझे। और एनसीईआरटी पढ़ो, पीआईपी के नोट्स पढ़ो, मोर देन इनफ है। बायोटेक्नोलॉजी में क्या है, बायोटेक्नोलॉजी का 2020 में एक भी ऐसा क्वेश्चन नहीं आया था जो कि मैंने नहीं बताया था, सारा कुछ आपको बता दिया था। और यही है 2021 में भी यही पूछा जाएगा, लिख के रख लो आप। प्लाज्मिड क्या होता है, रेस्ट्रिक्शन एंजाइम किसे बोलते हैं, रेस्ट्रिक्शन एंडोन्यूक्लियस क्या होता है और रेस्ट्रिक्शन एक्सोन्यूक्लियस क्या होता है, ई एक्स। दोनों में डिफरेंस है, एक एंडो होता है और एक एक्सो होता है, दोनों पढ़ लेना। पेलिंड्रोमिक सीक्वेंस किसे बोलते हैं, vector, gel electrophoresis, selectable marker, PBR 322 का डायग्राम देख लेना। Insertional inactivation, micro injection, biolistic and gene gun, ballistic gun और जीन गन। तो इसमें क्या है ना, तीन चीजें, माइक्रो इंजेक्शन, बायोलिस्टिक गन और जीन गन, तीनों तीन चीजों के लिए यूज किया जाता है। तो किस पे किस पे क्या यूज होता है वो देख लेना। Isolation of genetic material, PCR, stir tank, bioreactor, downstream, upstream, genetically modified crops, BT cotton, RNA I, insulin, gene therapy, probe, GAC का फुल फॉर्म देख लेना। जीईएसी का फुल फॉर्म क्या होता है, जेनेटिक इंजीनियरिंग अप्रूवल कमेटी, 2015 और 2018 में पूछा गया। एंड लास्ट बायोपायरेसी।
फिर ओ नंबर में है lactic acid bacteria bacteria fermented beverage, ये पूछा गया है 2018 में पूछा गया है लैक्टिक एसिड बैक्टीरिया के बारे में, बी ट्वेल्व समथिंग विटामिन पूछा गया था। Fermented beverage BOD, activated sludge, Methanobacterium, Bacillus thuringiensis, biocontrol pest and disease, Trichoderma baculovirus, देख लेना अच्छे से, ये 2021 में पूछा जा सकता है। Mycorrhiza and biofertiliser. Ecology, ecology में फिगर 13.1 यूरिथर्मल स्टेनोथर्मल, इसमें ना डेफिनेशन याद करके जाना, डेफिनेशन कॉपी पेस्ट करके पूछा जाएगा आपसे। जितना डेफिनेशन आपको आता है उतना चांसेस है कि आपके क्वेश्चंस वहाँ पे सही बनेंगे, समझे। और एनसीईआरटी, एनसीईआरटी पे बने रहना, एनसीईआरटी के बाहर कुछ भी नहीं पढ़ना आपको। फिगर 13.1 eurythermal, stenothermal, stenohaline, euryhaline. Figure 13.3 homeostasis क्या होता है? होम्योस्टेसिस वही जो कन्फॉर्मल रेगुलेटर्स और पार्शियल रेगुलेटर्स, जैसे हम लोगों का बॉडी है ना वो टेम्परेचर, अ, मतलब खुद पे चेंज करता है। जैसे अगर गर्मी की सीजन है, समर है, तो उसमें बॉडी ऑटोमेटिक चेंज कर लेगा। विंटर आता है तो विंटर में बॉडी चेंज कर लेता है, समझे। तो वो दो चीज़ें हैं, दो चीज़ें वहाँ पे देख लेना आप लोग। Diapauses figure 13.4 representation of age pyramid for human population 2018 में पूछा गया था, इंपॉर्टेंट है। फिर एक्सपेंडिंग, स्टेबल, डिक्लाइनिंग, ये तीन होते हैं, तीनों देख लेना। कंट्रीज के नेम याद रखना, ये पीआईपी के नोट्स में साफ-साफ मैंने दे रखा है। जापान, इंडिया और चाइना, ऐसा कुछ करके बना हुआ है, कहाँ पे स्टेबल है, कहाँ पे एक्सपेंडिंग है और कहाँ पे डिक्लाइनिंग है, देख लेना अच्छा से। नेटिलिटी क्या होता है, मोर्टेलिटी क्या होता है, इमिग्रेशन और इमाइग्रेशन क्या होता है, ये देख लेना। Exponential growth and logistic growth Verhulst Pierre logistic growth करके भी आपसे पूछा जाता है, 2017 नीट में पूछा गया था। पॉपुलेशन इंटरेक्शन नीट 2016 फेज 2 में mutualism plus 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 minus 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 plus minus plus zero minus zero, ऐसे करके पढ़ लेना, एक ग्राफ दिया होगा एनसीईआरटी में, काफ़ी है। उसके बाद क्या आता है, कैमोफ्लेज। कैमोफ्लेज किसे बोलते हैं? खुद को बचाने के लिए ना कलर चेंज कर लेते हैं, समझे, उसी को कैमोफ्लेज बोलते हैं। प्रीडेटर्स और प्रे का कहानी है ये। Gaussian competitive exclusion principle NEET 2016, brood parasitism mycorrhizae 2018 में पूछा गया है। सूडो कॉपुलेट क्या होता है 2021 में पूछा जा सकता है। Stratification, productivity, net primary productivity, gross primary productivity और सेकेंडरी प्रोडक्टिविटी, ये मैंने 2020 के लिए बताया था और 2020 में आया था ये क्वेश्चन, तो इसे देख लेना। Detritivores, fragmentation, parr, lignin, chitin, detritus food chain, trophic level, trophic level, और ये भी आया था 2020 में। स्टैंडिंग क्रॉप और 10% लो, 10% लो AIPMT 2014 में पूछा गया था, तो इसे कवर कर लेना, 10% लो क्या होता है। फिर आता है पिरामिड ऑफ बायोमास, नंबर्स और एनर्जी। तीन पिरामिड है, बायोमास का, नंबर्स का, एनर्जी का, देख लेना किसका इन्वर्टेड होता है किसका इन्वर्टेड नहीं होता। Primary succession, secondary succession, standing state, nutrient cycle. Standing state एक अलग है और न्यूट्रिएंट साइकिल एक अलग चीज़ है, दोनों यहाँ पे कंबाइन करके लिख दिया मैंने, टाइप हो गया होगा वैसा, तो खैर वो दोनों अलग चीज़ है, ठीक है। न्यूट्रिएंट साइकिल में गैसियस और सेडिमेंट्री आता है, कार्बन एंड फॉस्फोरस साइकिल देख लेना। बायोडाइवर्सिटी में तीन चीज़ें मिलेगी, उसमें आप लोग जेनेटिक डाइवर्सिटी थोड़ा अच्छे से पढ़ लेना। IUCN red list book एक होता है, वो बुक के बारे में थोड़ा सा पढ़ लेना। एनसीईआरटी में जितना दिया हो वही पढ़ लेना, वो बुक किस लिए बनाया गया। Species area relationship, Rupert Popper hypo hypothesis, causes of biodiversity loss, NEET 2021, red book in situ and ex situ endemism क्या होता है वो देख लेना। Scared groups, the earth summit और hotspot. Air pollution act, electrostatic precipitator 2021, air prevention and control of pollution act. Water का देख लेना, prevention and control of pollution act. BOD क्या होता है, बायोमैग्निफिकेशन। यूट्रोफिकेशन 2021, foam, plastic waste, solid waste, electronic waste. जो टी नंबर है, टी नंबर से एक ना एक चीज 2021 में पूछेगा ही पूछेगा। यू में green house effect, global warming, ozone depletion, Montreal protocol, Kyoto protocol, ये मैंने बता दिया था। एक ओजोन के लिए, एक ग्लोबल वार्मिंग के लिए लिया जाता है। Amrita Devi Bishnoi wild life protection award, Chipko movement, joint forest management, ये भी Neet 2021 यू नंबर भी इंपॉर्टेंट है। अब आता है animal physiology. Animal physiology PIP का कर लो, पीआईपी से बाहर कुछ भी पूछ दे वो, एमबीबीएस का भी चीज़ अगर एनाटॉमी से भी पूछ देना वो बन जाएगा वहाँ पे। मतलब उस लेवल पे मत चले जाना कि मसल्स का नाम पूछने लगे, नहीं उतना तो मसल्स का नाम थोड़ी पढ़ाऊंगा आपको नीट यूजी में। नीट यूजी तक कहीं पे भी पूछे बन जाएगा, समझे। एनिमल फिजियोलॉजी में टीथ देख लेना, चार तरह के होते हैं, diphyodont, heterodont, monodont, thecodont. Salivary gland, premolar and molar. पाँच साल के बच्चे में क्या होता है वो इंपॉर्टेंट है। Digestive gland, gastric gland, bile gland, trypsinogen, renin, goblet cell, succus entericus. H number, digestion of starch and protein fats, digestion in the large intestine, absorption in different part of uh, digestive system, disorder of digestive system, mechanism of breathing, respiratory volumes and capacities. Table number 17.1 important है। ऑक्सीजन डिसोसिएशन कर्व नीट 2021।
Regulation of respiration Bohr's and Haldane effect 2021, disorder of respiratory system. फिर आता है आपका डिसऑर्डर, एस में आ जाओ, एस नंबर, एस नंबर में आ जाओ, fibrinogen, globulins, albumins, formed element, ABO grouping, erythroblastosis foetalis, ये 2021 के लिए इंपॉर्टेंट है। Coagulation of blood, pericardium, tricuspid, bicuspid, right atrium, left atrium, S A, AVN और Purkinje fibres, stroke volume, heart sound 2021, W X Y 2021 बहुत इंपॉर्टेंट है। अब W X Y Z number में है ECG, blood supply from intestine to the liver, ठीक है, ECG blood supply from intestine to the liver. Z A disorder of circulatory system, Bowman capsule, renal capsule, podocytes 2021, urine formation, PCT, DCT, Henle's loop, collecting duct 2021, mechanism of concentration of the filtrate, ADA, G J G A, G F R, A N F, renin, micturition, angiotensinogen. यहाँ से आपको पूछेगा कि किस चीज़ से ब्लड प्रेशर हाई होता है और किस चीज़ से ब्लड प्रेशर लो होता है, तो किस हार्मोन से होगा, वो हार्मोन्स एनसीईआरटी का लास्ट पैराग्राफ में दिया है, 2017 में पूछा भी गया है, वही चीज़ आपको कॉपी पेस्ट करेगा 2021 में। जो बोल रहा हूँ उसे लिख लेना आप। ग्लाइकोजूरिया, केटोन्यूरिया इंपॉर्टेंट है, डिसऑर्डर ऑफ एक्सक्रेटरी सिस्टम देख लेना, artificial kidney, mechanism of muscle contraction, bones and joint, disorder of skeletal system, brain, eye, ear, hormones, hormones, glands, adrenal gland, parathyroid, etcetera etcetera जितने दिए हुए हैं एनसीईआरटी में। मैकेनिज्म ऑफ हार्मोन एक्शन, इसमें करना क्या चाहिए, 100% जो क्वेश्चन है वो पीआईपी के नोट से आना ही आना है। एनसीईआरटी का जो एक्सरसाइज दिया हुआ है उस एक्सरसाइज को कर लो, हर एक चैप्टर के पीछे एक एक्सरसाइज दिया हुआ होता है, उस एक्सरसाइज को कर लेना। तीन क्वेश्चन डिसऑर्डर से आएंगे, टोटल 16 से 14 क्वेश्चन पूछे जाएंगे, जिसमें कि तीन क्वेश्चन आपका डिसऑर्डर का होगा। अब आता है diversity in the living organism, what is living NCERT में दिया वो देख लेना, आईसीबीएन, आईसीजेडएन का फुल फॉर्म देख लेना, नोमेनक्लेचर क्या होता है 2021, टैक्सोनॉमिकल एड्स 2021, टेबल 2.1 आर एच विटकर का देख लेना, बना करके दिया हुआ है। शेप ऑफ बैक्टीरिया 2021, archaebacteria, Nostoc, eubacteria, mycoplasma, chrysophytes, protozoan, fungi, basidiomycetes, deuteromycetes, ascomycetes 2021, virus, viroids, lichens and all scientist name, जितने भी साइंटिस्ट के नेम दिए हुए हैं, डिस्कवरीज एक एक करके डिस्कवरी बनाए हैं कि इस ऐसे करने से वायरस बोलेंगे, ऐसे करने से वायरस बोलेंगे, अपना अपना उनका थ्योरी था, तो उस तरीका से दिए, तो वो देख लेना, 2021 के लिए इंपॉर्टेंट है। All classification system, phylogenetic, natural, numerical, isogamous क्या होता है, ओगैमस क्या होता है, क्लेमाइडोमोनास माइक्रोस्कोपिक होता है, वॉल्वोक्स कॉलोनियल स्पाइरोगैरा 2017 में पूछा गया है ये।
Which of the following option is correct, ऐसा कुछ करके पूछा गया था और मैच करवा के दिया हुआ था, समझे। तो इसे देख लेना। इलोथ्रिस जो होता है फिलामेंटस होता, केल्प क्या होता है वो देख लेना। Table 3.1 difference between red green brown algae, liverworts and Marchantia mosses, bryophytes, pteridophyte, gymnosperm देख लेना। टेरिडोफाइट, जिम्नोस्पर्म, आर पे आ जाओ, क्यू तक हो गया, आर पे आ जाओ, आर है gymnosperm. Example of haplontic, diplontic और हैप्लोडिप्लोन्टिक 2021 में एक क्वेश्चन आएगा। टेरिडोफाइट, जिम्नोस्पर्म या एग्जाम्पल, ये तीन चीज़ों में से एक 2021 में आना ही आना, समझे। ज़्यादा चांसेस है टेरिडोफाइट, नहीं तो एग्जाम्पल पूछ लेगा वो। अ, फिर आता है जितने भी डायग्राम दिए हुए हैं एनसीईआरटी में वो देख लेना। यू नंबर में animal, animal kingdom, animal kingdom सिर्फ और सिर्फ एग्जाम्पल पढ़ के जाओ और एनसीईआरटी पढ़ के जाओ, कुछ बाहर का नहीं पढ़ना, समझे। सिर्फ और सिर्फ एनसीईआरटी पढ़ के जाओ और उसके एग्जाम्पल्स देख लेना, किसको क्या बोलते हैं। पोरीफेरा में क्या आएगा, स्पॉन्जेस वगैरह सारा कुछ, ठीक है। प्लेटी हेलमेंथिस में क्या आएंगे, एस्केरियाज, ये सारा कुछ किस में क्या आएगा, वो सारा कुछ आपको पढ़ लेना। मेमेलिया, रेप्टिलिया, ये सारा कुछ करके, समझे। और उसके फीचर्स दे रखे हैं कि इस फीचर्स को ही हम लोग मेमेलिया बोलेंगे, इस फीचर्स को ही हम लोग रेप्टिलिया बोलेंगे, वो फीचर्स देख लेना। पीआईपी के नोट्स डले हुए हैं, बहुत शॉर्ट नोट्स है, एक पेज में पूरा का पूरा एनिमल, एनिमल किंगडम है, वो एक बार स्कैन कर लेना, 5 मिनट मैक्सिमम लगेगा स्कैन करने में, उसे कवर हो जाएगा आपका। साइटोलॉजी, साइटोलॉजी, साइटोलॉजी में माइटोकॉन्ड्रिया, क्लोरोप्लास्ट 2021, सेल थ्योरी 2021, pili and fimbriae, ribosomes, fluid mosaic model 2021, endomembrane system 2021, plastid, cilia and flagella, nucleus, nucleosome, centrosome, centromere, kinetochores, metacentric, submetacentric, telocentric, microbodies. अच्छे से पढ़ना, डीप पढ़ना इसे, मेटासेंट्रिक, सब मेटासेंट्रिक और टेलोसेंट्रिक के को। ट्रू मैन से एक बुक करके, ट्रू मैन से एक बुक है, उस बुक को थोड़ा सा देख लेना, सिर्फ और सिर्फ ये टॉपिक देख लेना। गूगल पे जा करके सर्च करो, पीडीएफ डाउनलोड कर लो, या जहाँ से आप लोग कर सकते हो वहाँ से करो, पर ये टॉपिक ट्रू मैन से पढ़ लेना, समझे, इंपॉर्टेंट है 2021 के लिए। बायोमोलिक्यूल्स में जितने छोटे छोटे बॉक्स दे रखे हैं एनसीईआरटी में, वो सारे बॉक्स को देख लेना, हर एक बॉक्स इंपॉर्टेंट है। फिगर 9.6 और फिगर 9.7 देख लेना। Inhibitor enzyme, classification of enzyme, nomenclature of enzyme, M phase, mitosis phase, G one से एस, एस से जी, जी टू, इसे भी ट्रू मैन से पढ़ो, क्योंकि एग्जाम में फिर जाते हो और कंफ्यूज कर जाते हो, फिर मैं बताता हूँ कि भैया जो एनटीए बोला वो सही है, तो फिर उस पर भी आ जाते हो कि नहीं ऐसे कैसे, ऐसे कैसे, और होता वही है जो मैं बोलता हूँ, ठीक है, कुछ चेंज नहीं हुआ, जो उसने बोला था वही सारा कुछ था। Prophase, anaphase, metaphase, telophase, cytokinesis.
इसे भी देख लेना। थोड़ा साइटोलॉजी थोड़ा अच्छे से पढ़ना है तो ट्रूमैन्स नाम की एक बुक है, उसे पढ़ लो, आपका हंड्रेड परसेंट कवर हो जाए, एक क्वेश्चन नहीं छूटेगा, समझे? क्योंकि इसमें थोड़ा कॉन्सेप्चुअल थोड़ा सा बाहर का क्वेश्चन आता है, तो वो बाहर का क्वेश्चन कवर करने के लिए आपको थोड़ा सा एक्स्ट्रा एफर्ट देना पड़ेगा। अब meiosis one, leptotene, zygotene, pachytene, diplotene, diakinesis, bivalent, chiasmata, synaptonemal complex, NCERT काफ़ी है। मियोसिस वन और टू के डायग्राम देख लेना, notes of PIP and Trueman's more than enough है। Plant physiology all highlighted points of NCERT, जितने भी डार्क ब्लैक में पॉइंट्स हाईलाइट करके लिखे हुए रहते हैं उसे पढ़ लेना, वो पूछा जाएगा आपको 2021 में, कुछ भी उठा करके वहां से पूछ सकते हैं। वाटर पोटेंशियल क्या होता है, डीपीडी से न्यूमेरिकल पूछा जा सकता है, DPD equal to OP minus TP. Turgor pressure, osmotic pressure को माइनस कर देना, समझे, तो आपका डीपीडी निकल जाएगा। Hypotonic, hypotonic, isotonic, Casparian strip, stomata, C four C three plant, page number one hundred eighty nine देख लेना किसे सी फोर सी थ्री प्लांट बोलते हैं। Mac C four C three plant पे देख लेना कौन कौन सा प्लांट होता है, सी फोर और C three page number one hundred eighty nine में मिल जाएगा। Macro nutrient, micro nutrient, toxicity, manganese और मैंगनीज का देख लेना। नाइट्रोजन साइकिल क्या होता है, मोलिब्डेनम, आयरन पेज नंबर 202 पेरिस्टेल्स एक्सपेरिमेंट देख लेना, एक साइंटिस्ट है जो कि एक्सपेरिमेंट किए थे, उस एक्सपेरिमेंट को देख लेना। एक्शन स्पेक्ट्रम, कंक्लूजन, कीमोसिंथेसिस किसे बोलते हैं, और एफ वन एफ नॉट बहुत इंपॉर्टेंट है, ये 2021 में पूछा जाएगा। Cyclic and non cyclic photophosphor respiration, N number जो है वो 2021 है और ओ नंबर भी 2021 बहुत इंपॉर्टेंट है। ऑल साइकिल देख लेना, सी थ्री सी फोर और Calvin. T C A E T S क्या होता है और इसका साइकिल वगैरह देख लेना। रिस्पिरेटरी क्वेश्चन 2021 ये एम्स में पूछा गया था 2018 में। ऑल हार्मोन्स देख लेना, ये भी 2021 के लिए इंपॉर्टेंट है, जितने हार्मोन्स दे रखे हैं वो देख लेना। ऑक्सीन खास करके ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है ऑक्सीन में। क्लियोप्टाइल कर्वेचर, फोटोपीरियोडिज्म किसे बोलते हैं और वर्नलाइजेशन है। देखो यार मेडिकल प्रोफेशन में एक ऐसा चीज़ है जहाँ पे स्पेलिंग बहुत ज़्यादा मिस्टेक होता है, समझे, और आप लोग समझ सकते हो, बाकी को नहीं समझ में आता है ये सारा कुछ, तो आप लोग समझ लेना स्पेलिंग क्यों मिस्टेक होता है। उतना लिखते उखते कुछ है नहीं, वो राइटिंग वो समझ जाते हैं, क्योंकि जो पेपर चेक करते हैं वो बचपन से लेकर के, बचपन से मतलब फर्स्ट ईयर से लेकर के लास्ट ईयर तक जो पेपर चेक करते हैं वो डॉक्टर्स होते हैं, तो वो समझ जाते हैं वो क्या लिखना चाहता है, क्या बताना चाहता है, तो उतना स्पेलिंग पे हम लोग ये ध्यान नहीं देते हैं, समझे, बहाना नहीं मार रहा हूँ, वो सच, सही बात है। तो ये वर्नलाइजेशन है, वी है यहाँ पे, सी नहीं है, करेक्ट कर लेना। डिफ्रेंसिएशन, रीडिफ्रेंसिएशन, डी डिफ्रेंसिएशन एनसीईआरटी एग्जाम्पलर के क्वेश्चन मस्ट है फॉर प्लांट फिजियोलॉजी। एनसीईआरटी के exercises, previous year question for plant physiology और सबके लिए conceptual question plant physiology, cytology, genetics और ह्यूमन फिजियोलॉजी और, और एक चैप्टर और कुछ नहीं, बस इतना। बायोटेक्नोलॉजी एक रहता है, बट बायोटेक्नोलॉजी से भी एनसीईआरटी पूछा जाता है। Organisation in plants and animals 100% NCERT, morphology of flowering plant 100% NCERT से पूछा जाएगा। Anatomy of flowering plant NCERT और एनसीईआरटी एग्जाम्पलर कर लेना हो जाएगा। स्ट्रक्चर ऑर्गेनाइजेशन इन एनिमल्स ये भी 200% चांस, चांस क्या 200% एनसीईआरटी से ही पूछा जाएगा। एक फ्रॉग देख लेना, फ्रॉग आपका 2021 में आ सकता है। तीन चीज़ें, फ्रॉग, कॉकरोच और एक, और एक है वहाँ पे, तो फ्रॉग देख लेना, फ्रॉग सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है 2021 के लिए। नो पेन नो गेन, ये मेरी टीचर बताती थी, इम्यूनो की टीचर, समझे? तो वही है आपके लिए। So thanks and best of luck for your exam. अच्छे से कर लो, आपका 80 से 85 क्वेश्चन बन जाएगा, बस इतना ही करना है। आपके पास टाइम बहुत है, अब आपके ऊपर है कैसे क्या करना है, बट इतना कवर करना। बाकी आपको दुनिया में जो चीज़ पढ़ना पढ़ो, बट इसे कवर करके जाना। यहाँ से अगर क्वेश्चन पूछे जाते तो वो गलत करके मत आना, क्योंकि 4 मंथ पहले आपके पास सारा कुछ है बट आप नहीं कर पा रहे हो, तो ये आप पे सारा कुछ जाता है, फिर मेरी रिस्पॉन्सिबिलिटी इधर नहीं है। मिलते हैं नेक्स्ट क्लास। नेक्स्ट क्लास में आपका Physics का मैं दे दूंगा ऐसा ही पूरा का पूरा कॉन्सेप्ट इकट्ठा करके क्या क्या 2021 के लिए एक्सपेक्टेड है, उसके बाद केमिस्ट्री दे दूंगा। कर लेना बायो Physics कैम्प कंप्लीट, मेरा काम खत्म हो जाएगा, आपका काम स्टार्ट हो जाएगा।